ओम सिरी गने सायनम दोस्तों एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक सुवागत हैं दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सत्रा मार्च रविवार के रासी फल के बारे में कि इह दिन मकर रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी इने ने वीडियो पहुंच सके चड़ी दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आपकी वित्य इस्थिती में काफी सुदार आ जाएगा अचानक से धन प्राप्ती के आफसर आपके जीवन में आएंगे जो आपके भविस्य में आपके लिए एक बहतर आर्थिक जीवन का मार्ग प्रस्तुत करेंगे शिक्षा के लिए बहतरी समय रहेगा और आज आप अच्छी उपलब्दियों को प्राप्त करेंगे दोस्तो आप में आज उड़जा का इस्तर सामान रहेगा दूसरों के साथ अच्छे वेवार से आप दिमाग से काम लेंगे साथ काम करने वाले लोग आपके लिए मददगार हो सकते हैं किसी योजना के बारे में आप विचार कर सकते हैं थोड़ा धहरे से काम लेना होगा और टकराव की इस्तितियों से आज आप बच कर चले आप शांत लहजे में बात करेंगे तो लोग आपकी काफी तारीफ करेंगे दोस्तों आपकी आर्थिक इस्तिति आज काफी बहतर रहने वाली है और आप समय पढ़ने पर अपने कुछ मित्रों और रिष्टेदारों की आर्थिक साहता करेंगे नोकरी पेसा वाले लोगों को अधिक लाब मिलेगा उन्हें मन चाई नोकरी प्राप्त होने से अच्छे धनलाब के सुरोत जुड़ेंगे इस समय में जो कुछ कार्य हो रहा है उसे सफल बनाने का प्रियास बहतर हो सकता है कुछ बिगड़े हुए कारों में सुधार होने की संभाव ना है विपरीत परिस्तितियों में कुछ धनलाब के अच्छे अफसर आज आपको प्राप्त हो सकते हैं आपके मन में जल्द से पैसा कमाने की तीरव इच्छा पैदा होगी यह अच्छा वक्त है जो आपके लिए काम्याबी और खुसहाली लाएगा अपने उद्दिस्यों की और सांती से बढ़ते रहें और सफलता आपको मिल सकती है अगर हालत का आपने धहरे से सामना करा तो आपको अच्छे प्रणाम प्राप्त हो सकते हैं कामकाजिके नजरिये से आज का दिन वाके में आपके लिए बहुती अच्छा रहने वाला है जिससे आपका मन बहुती प्रसंद रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगडिव हो सकता है दोस्तो आपको अपने भाई बेनों का आज पूरा शेयुग प्राप्त होगा और समाज में भी आपका और आपके परिवार का मान सम्मान बढ़ेगा आपको परिवार की जरुतों को ध्यान में रखकर कार्य करना होगा जो कई बार आपके नियंतर से बाहर होगी और इसके लिए आप परिशान भी होंगे दोस्तो साथ साथ कोई खास सौदा या बड़ा फैसला लेने से बचे कोई फैसला नहीं लेने और नतीजा नहीं मिल पाने में आप परिशान हो सकते हैं दिनवर कहीं न कहीं से रुकावट की इस्तिती रहेगी जो समया कर किसी को भी कोई बिना मांगी सला ना दें कठिन परिश्रम से सभी करड़े आपके पूरे होंगे लेकिन अनावशक खर्च बढ़ने से आर्थिक इस्तिती परतिकूल हो सकती है लेने देन में सावधानी बढ़ते हैं परिवार का महाँल अच्छा लहेगा लेकिन दोस्तों से अनबन हो सकती है शंवेदन सील मामलो में स रथा बादा उत्पन हो सकती है, वेवसाइक दरश्टी से समय आपके लिए सामान रहने बाला है, कोई नेक कारण योजना को विस्तार देना परिसानियों का कारण हो सकता है, कोई तनाव और मतबेद आपको चिर्चड़ा और बेचेन बना सकते हैं, आप अपने परीचितों पर अपने फैसले थोपने की कोशिस करेंगे, तो आप अपने हितों को ही नुकसान पहुचाएंगे, सुनी अंसुनी बातों पर आखें मूंद कर यकीन ना करें, और उनकी सच्चाई को भली बाती परकें वानी पर नियंतर रखना होगा, अन्यता कले होने की संभावना भी रहेगी साफधान रहें, दोस्तों बात कर लेते हैं, आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं, दोस्तों किसी तरह की यात्रा या किसी तरह की सौपिंग इत्यादी को लेकर कहा सुनी हो सकती है, ऐसे में आपको मदूर संबंद बनाए रखने का प्रियास करना आवश करेंगे, लेकिन ध्यान रखें, मर्यादित आचनर करना ही सर्व था उचित होगा, साथ इसाथ दोस्तों आपको अपने प्रेतम को यह भी महसूस कराना होगा, कि वास्तम में यह रिस्ता आपके लिए काफी महत्व रखता है, और आपका प्रेतम ही आपके लिए सब कुछ ह दोस्तों आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन शाबित होने वाला है, दोस्तों इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए, दोस्तों बात कर लेते हैं जब कवेशाई केरियर कैसा रहने वाला है, दोस्तों वेपार धंदा आज अच सिल्सिले में आज आपको कोई छोटी आत्रा पर भी जाना पड़ सकता है जो आगे चल कर आपके लिए काफी लाब्दाइक सिद्ध होंगी साथिसाथ आज आपको धन प्राप्ति के भी अनेकों अवसरों की प्राप्ति होगी जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्त साथि साथ मेडिकल से जोड़े छात्रों के लिए दिन आज आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी दिन आज का काफी मिला जुला रहने वाला है साथि साथ आज आज आपको अपने वैवसाय को लेकर कोई यात्राएं हो सकती है जिनका आपको शकारात्मक परिणाम प्राप्त होगा जिन दोस्तों वैवसाय के दरश्टी से आज की स्तिती आपके लिए काफी अनुकूल रहने वाली है और इस समय कुछ अच्छा लाब आ कोई आवस्चता नहीं है आज आपका स्वास्त आपका भरपूर साथ देगा आज आपके स्वास्त के सितारे आपका भरपूर साथ देंगे आज आप अपने आपको उड़जावान और बिलकुल तनावमग तो महसूस करेंगे जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा साथ साथ दोस्तों अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश हुपाई क्या है दोस्तों आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद बरगत का एक पत् को साफ जल से या फिर गंगा जल से धोएं इसके बाद आप इस बर्गत के पत्ते पर हल्दी से स्वास्तिक बनाकर भगवान शुर्यदेव का इसमान करते हुए बहते हुए जल में छोड़ दें और साथ साथ अपनी मनों काम नहीं मांगें या दोस्तों इतना करने मात्र से ही भगवान शुर्यदेव बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशानिया चल रही हैं समस्त परेशानियों कंत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कार्रे बहुत यासनी स बनने लगेंगे दोस्तो भगवान शूरदेव कासिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैस शूरदेव अवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद